जय हिंद प्यारे बच्चों, welcome to Bharatvarsh classes. कैसे हो आप सभी? आज हम लोग करेंगे कक्षा छः vigyan ki aur पाठ्यपुस्तक में अध्याय बारह के प्रश्न उत्तर। अध्याय बारह का नाम है वस्त्र कैसे बने। पहला प्रश्न कहता है रिक्त स्थानों को भरिए। कौन कौन से पादप रेशे से प्राप्त किए जाते हैं? पादप रेशे यानी जो पेड़ पौधे से रेशे प्राप्त किए जाते हैं। तो इसके उत्तर में लिखेंगे बच्चों, पहले में रुई और दूसरे में जूट, जिसे पटसन भी कहते हैं। रुई और जूट ये दोनों पादप रेशे से प्राप्त किए जाते हैं। दूसरा कि जांतव रेशे कौन कौन से हैं, कौन कौन से रेशे हैं जो पशुओं से प्राप्त किए जाते हैं। तो पहले में लिखेंगे ऊन और दूसरे में लिखेंगे रेशम। ऊन और रेशम ये दोनों जांतव रेशे हैं। तीसरा प्रश्न है धागा किससे बनता है। तीसरा यहाँ पे खाली स्थान में भरना है हमें, तंतु या फिर रेशा। रेशा या तंतु से धागा बनता है। आप इन दोनों में से कोई एक भरना, ठीक है। करते हैं प्रश्न संख्या दो में। उससे पहले आप सभी नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना बच्चा, हमें भी इससे एक मोटिवेशन मिलता है। करते हैं हम लोग प्रश्न संख्या दो। दूसरा प्रश्न कहता है कि यहाँ पे देखिए, दूसरा प्रश्न कहता है निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक रेशा है। हमें चयन करना है, रुई, पॉलिस्टर, नायलॉन या एक एक्रेलिक। तो इसका सही उत्तर होगा रुई। रुई हमें प्राकृतिक रेशा है क्योंकि ये हमें पेड़ पौधों से प्राप्त होती है, जबकि पॉलिस्टर, नायलॉन, एक्रेलिक ये सभी क्या है, ये कृत्रिम रेशे हैं, ये मशीनों द्वारा निर्मित किए जाते हैं। दूसरा है निम्नलिखित में से पादप रेशा कौन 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 सा है, कौन सा रेशा है जो पेड़ पौधों द्वारा प्राप्त किया जाता है। रेशम, कपास, नायलॉन। तो रेशम तो हो जाएगा जांतव रेशा क्योंकि ये जंतुओं द्वारा प्राप्त किया जाता है, ठीक है। ऊन भी हो जाएगा जांतव रेशम, जबकि नायलॉन कृत्रिम रेशा है, ये मशीनों के द्वारा प्राप्त किया जाता है। इसमें से एक ही ऑप्शन सही होगा हमारा कपास। जो कपास है वो कौन सा रेशा है बच्चों, वो हमारा पादप रेशा है, ठीक है। करते हैं प्रश्न संख्या तीन। तीसरा प्रश्न हमें कहता है कि रुई तथा जूट पादप के किन भागों से प्राप्त होते हैं। हमें बतलाना है कि रुई तथा जूट पादप के किन भागों से प्राप्त होते हैं। तो इसके उत्तर में हम लोग लिखेंगे बच्चों, देखिए इसके उत्तर में हम लोग लिखेंगे कि जो रुई है वो फूलों से प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है? रुई फूलों से प्राप्त होता है। और जो जूट है वो तना से प्राप्त होता है। किससे? तना से प्राप्त होता है। आपको लिखना है कि रुई फूलों से प्राप्त होता है पादप के और जूट तना से प्राप्त होता है। हम लोग प्रश्न में आगे यह भी करेंगे कि जूट किस प्रकार निर्मित होता है? ठीक है, जो जूट है या फिर पटसन है किस प्रकार निर्मित होता है? तो ये आप लोग को लिखना है कि रुई फूलों से प्राप्त होता है और जूट तना से प्राप्त होता है। तीसरा प्रश्न कहता है नारियल रेशा से बचने नहीं होगा, बनने होगा, नारियल रेशा से बनने वाली वस्तुओं के नाम लिखिए। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे रस्सी, मेट, चटाई आदि वस्तुएं नारियल रेशा से बनाई जाती है। ठीक है, जैसे रस्सी, आप लोग रस्सी देखोगे जैसे खाटी भी बनाया जाता है, है ना, मेट, चटाई, ये सभी किससे बनते हैं? नारियल रेशे से। अगला प्रश्न कहता है कि कताई किसे कहते हैं? तो लिखेंगे रेशा या तंतु से सूत या धागा तैयार करने की विधि को कताई कहते हैं। क्या लिखेंगे कि रेशा या तंतु से सूत या धागा तैयार करने की विधि को कताई कहते हैं। ठीक है, पहले तो यह जो रहता है रुई, उससे हम लोग रेशा निकाल के जो उससे धागा तैयार करते हैं उसको बोलते हैं कताई। अगला प्रश्न कहता है कि ऊन किन किन वस्तुओं के या फिर किन किन जंतुओं के बाल से बनाए जाते हैं? यहाँ पे है, है ना, तो यहाँ लिखेंगे कि ऊन पालतू भेड़ों, पालतू भेड़ों के बाल से बनाया जाता है, परंतु बकरी, याक इत्यादि के बालों से भी ऊन बनाया जाता है। क्या होगा बच्चों कि ऊन पालतू भेड़ों के बालों से बनाए जाते हैं, परंतु बकरी, याक इत्यादि के बालों से भी ऊन बनाया जा सकता है। सातवां प्रश्न कहता है हमें, जूट के रेशे पटसन पौधों से कैसे प्राप्त होते हैं? तो इसके उत्तर में लिखेंगे कि पटसन को पुष्पन अवस्था में काटते हैं, जब उसके पुष्प लगे होते तब उस अवस्था में काट लेते हैं। फसल कटाई के बाद पादप के तने को कुछ दिनों तक जल में डुबाकर रखते हैं। ऐसा करने पर तने गल जाते हैं और अब हाथों द्वारा पटसन रेशे को अलग कर दिया जाता है। फिर इन्हें सुखाकर एवं बांधकर इनका बंडल बना दिया जाता है। ठीक है, ये हो गया प्रश्न संख्या सात का उत्तर। आप लोग हो सके तो स्क्रीनशॉट ले लो या फिर साथ साथ में नोट करते चलो। आठवां प्रश्न कहता है, वस्त्र तैयार करने के लिए धागों की बुनाई कैसे करते हैं? तो इसके उत्तर में लिखेंगे कि धागों के दो सेटों को आपस में व्यवस्थित करके वस्त्र बनाने की प्रक्रिया को बुनाई कहते हैं। इसी प्रकार धागों के दो सेट को बुनकर वस्त्र बनाए जाते हैं। प्रश्न संख्या आठ में आप लोग लिखोगे। नौवां प्रश्न कहता है, रेशा, रेशों से धागा निर्मित करने की प्रक्रिया स्पष्ट कीजिए।
तो लिखेंगे इसका उत्तर में, इस प्रक्रिया में रुई के एक पुंज से रेशे को खींचकर ऐंठते हैं। ऐसा करने से रेशे आसपास आ जाते हैं और धागा बन जाता है। मैंने काफ़ी शॉर्ट में आंसर लिखवाया है, इसे आप लोग आराम से लिख लो। कहीं डाउट होगा तो आप अपने डाउट्स कमेंट में लिख सकते हो। ठीक है बच्चे, आप लोग अपना डाउट्स कमेंट में आराम से लिख सकना, मैं उसका उत्तर दे दूंगा। और वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक भी जरूर कीजिएगा, गुरु दक्षिणा समझ के आप लोग लाइक ही कर दीजिए। वैसे तो आप लोग को यहाँ पे निःशुल्क है, ये कोई भी चीज़ आपको कहीं भी कोई फीस नहीं देनी है। दसवां प्रश्न है कि अंजू दर्जी से कुछ कपड़े के कतरन लेकर घर आई। उसने मोमबत्ती से इन्हें एक एक कर जलाकर परीक्षण किया। एक कतरन जलाने पर सिकुड़ रही थी और दूसरी कतरन नहीं सिकुड़ रही थी। क्या आप इनकी सहायता यह जानने में कर सकते हैं कि इनमें कौन सूती और कौन रेशम वस्त्र के कतरन हैं? तो इस उत्तर में लिखोगे, जो वस्त्र जलने पर सिकुड़ रहा है वह रेशम का वस्त्र है और जो नहीं सिकुड़ रहा है वह सूती का वस्त्र है। ठीक है, रेशम का वस्त्र को जलाने पर क्या होगा, वो सिकुड़ता है, और जो सूती का वस्त्र होता है वो सिकुड़ता नहीं है। जो रेशम का वस्त्र, जैसे ये इतना लंबा वस्त्र है ना, यहाँ पे जो वस्त्र है कतरन धागा है, उसे आप लोग जलाओगे तो यहाँ पे सिकुड़ेगा ऐसे ऐसे, लेकिन जो यह है वो नहीं सिकुड़ेगा। तो ये थे प्रश्न संख्या दस। आशा करता हूँ कि आप सभी को वीडियो पसंद आई हो। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप भारतवर्ष classes को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद बच्चों।